अबस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल में दोस्तों हम आपके लिए लेकर आते हैं क्रिकेट की तमाम क्रेजी और बड़ी छोटी खबरें तो दोस्तों क्या आप जानते हैं आज तक विश्व क्रिकेट के इतिहास में कितनी डबल सेंचुरी बनी हैं और अगर आपको भी लगता है कि पहली अंतरास्टे क्रिकेट सेंचुरी सचिन तेंदुलकर के बल्ले से निकली थी तो दोस्तों आप गलत हैं तो जानने के लिए कि किसने मारा था पहला अंतरास्टे दोराशत है इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें अगर आप स्किप करते वे देखेंगे तो बड़े ही मज़दा रिकॉर्ड आप से छूट जाएंगे दोस्तों और बता दूँ कि अगर आप नए हैं चैनल में त पुल दस दोहरे शतक लगे हैं जी हां और इस लिस्ट में जो पहला नाम सामने आता है वो है सचिन तेंदुलकर का विश्व वंडे क्रिकेट के इतिहास में डबल सेंचुरी सचिन तेंदुलकर सर के बल्ले से 2010 में सौथ अफरिका के खिलाफ निगलिती फिर इसके बार ना वेस्ट इंडीज के क्रिस गेल ने तोड़ा साल 2015 में उन्होंने 2015 में जिंबावे के खिलाफ मात्र 138 गेंदों में अपना दोराश तक पूरा किया था जो की आज तक भी अनब्रेकेबल एक रिकॉर्ड है इस लिस्ट में तीसरा नाम है न्यूजिलेंड के मार्टिन गुप कandra में जिंबावे के खिलाफ यह कारणामा किया था इस लिस्ट का च्छठा खिलाडी वो है जिसने यह कारणामा एक बार नहीं बलकि तीन तीन बार किया है जी हाँ आप सही सोच रहे हैं हम बात कर रहे हैं रोहिच शर्मा की इस खिलाडी ने 2013 में ऑस्ट्रेलिया के खिला 264 जो आज तक का सबसे अधिक रनों का रिकॉर्ड है और अपना तीसरा दोराश तक साल 2017 में शिलंका के ही खिलाफ उन्होंने लगाया था दोस्तों हम आपको यहाँ पे यह बता दें कि इस लिस्ट में दो फीमाइल खिलाडी भी हैं जो यह कारनामा कर चुकी है पहली है न्यूजिलेंड की अमीलिया केर इन्होंने साल 2018 में आइरलेंड के खिलाफ यह कारनामा किया था और आपको जानकर हैरानी होगी दोस्तों कि विश्व क्रिकेट का पहला दोराश तक किसी पुरुष ने नहीं बलकि आस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेटर बेलेंडा क्ला में डेन्मार्क के खिलाफ खेलते वे किया था उन्होंने नाबाद 239 रन बनाये थे तो दोस्तों आशा करते हैं आप हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी आपको पसंद आई हो अगर पसंद आई है तो फटा फट इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो लाइक करें और साथ साथ इसे शेर भी कियें अन्त तक आप हमारे साथ बने रहें उसक्राइब धन्यवाद